तो दोस्तों, आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं सरसों वाली बेसन की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी की रेसिपी। ये एकदम सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले बनते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने ली है एक कप बेसन। बरसात का मौसम है तो हम इनको छान कर ले ले रहे हैं, जिससे बेसन में गुठली ना रहे और गंदगी हो वो निकल जाए। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में टेस्ट के लिए आधा छोटा चम्मच नमक भी डाल देंगे और इनको मिला लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो हमने अभी एक कप पानी लिया है। पहले थोड़ा पानी डालकर मिक्स कर लेंगे जिससे इसमें गुठलियाँ ना रहे और बाकी का पानी हम बाद में डाल देंगे। आधा कप पानी हमने और लिया है। इस तरह से एक कप बेसन में हमने डेढ़ कप पानी डाला है और देखिए इनको मिक्स करके एकदम पतला घोल तैयार कर लिया है। अब गैस पर पैन या कढ़ाई रखिए और इसमें एक छोटा चम्मच तेल डाल दीजिए। तेल को हमने पैन में फैला लिया है और अब हम इसमें डालेंगे ये बेसन का घोल। घोल बहुत जल्दी गाढ़ा होने लगता है तो इस टाइम गैस का फ्लेम लो रखिएगा और इनको लगातार चलाते हुए पकाएंगे जिससे कि ये तली में चिपके नहीं और इनमें गुठलियाँ ना पड़ें। दो से तीन मिनट पकाने के बाद ये देखिए ये मिश्रण पैन छोड़ने लगा है और ये गाढ़ा हो गया है। तो हम गैस ऑफ कर देंगे और इनको हम प्लेट या थाली में निकाल लेंगे। थाली को हमने ऑयल से ग्रीस कर ली है जिससे कि ये चिपके नहीं। अब इसे बराबर से फैला लेंगे। तो देखिए हमने इस तरह से इसे फैला लिया है आधी इंच की मोटाई में। अब इसे पाँच मिनट ठंडा होने के लिए रख देते हैं और सब्जी के लिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मिक्सर जार में हम ले रहे हैं दो चम्मच सरसों के दाने, काला या पीला कोई सा भी ले सकते हैं, एक चम्मच जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, एक इंच दालचीनी को हमने छोटे टुकड़ों में तोड़कर ले ली है जिससे कि ये आसानी से पीस जाए, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, आठ से दस काली मिर्च और दो तीन लौंग, दो हरी मिर्च हमने ली है, इसे तोड़कर डाल देंगे। एक गांठ लहसुन को हमने छील कर ले ली है और अब हम इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी डालकर हम इनका एक महीन पेस्ट बना लेंगे। अब इधर ये ठंडा हो गया है तो हम इनके पीसेस कट कर लेंगे। तो इनको हम बर्फी के शेप में काट रहे हैं। चौकोर या लंबे आप अपने पसंद से काट लीजिएगा। इनको हमने प्लेट से निकाल ली है। साइज में ये थोड़े बड़े हैं तो हम इनके दो भाग कर ले रहे हैं। इस तरह से सारे पीसेस को हमने काट लिया है। अब गैस पर कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम डाल रहे हैं तीन बड़े चम्मच तेल। तेल गरम हो जाने पर हम इसमें ये पीसेस डाल देंगे और इनको फ्राई कर लेंगे। इन्हें फ्राई करते समय गैस का फ्लेम हाई रखिएगा तो ये ऑयली नहीं होंगे। तो इनका कलर गोल्डन हो गया है तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। इसी तरह से सारे पीसेस फ्राई कर लेंगे। तो सारे पीसेस को हमने फ्राई कर लिया है और ये देखिए एकदम क्रिस्पी हुए हैं।
इन्हें आप ऐसे भी खाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगेंगे। अब ग्रेवी के लिए हम इसी कढ़ाई में डाल रहे हैं आधा चम्मच जीरा और आधा चम्मच सरसों के दाने। सभी चीज़ें अच्छे से चटक गई हैं तो हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर कलर के लिए। और अब हम इसमें ये पीसे हुए मसाले डाल देंगे। जार में लगे मसालों में हमने थोड़ा पानी डालकर ले लिया है। अब हम इन मसालों को तीन से चार मिनट तक भून लेंगे। मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो हम इसमें डाल रहे हैं टमाटर का पेस्ट। एक टमाटर को हमने पीस कर ले ली है और इसी के साथ हम इसमें डाल रहे हैं एक चम्मच नमक। अब इनको अच्छे से मिलाएंगे और चार से पाँच मिनट तक ढककर पका लेंगे। पाँच मिनट बाद देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देंगे। तो हमने इसमें एक गिलास पानी डाला है। अब हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी क्रश करके डाल रहे हैं। इनका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। इनको मिक्स करने के बाद ग्रेवी में उबाल आने देंगे। ग्रेवी में उबाल आ जाने पर हम इसमें ये बेसन के पीसेस डाल देंगे और इनको ढक कर दो मिनट तक पका लेंगे, जिससे मसालों का फ्लेवर पीसेस में आ जाए। और दो मिनट पकने के बाद देखिए ये सरसों वाली बेसन की सब्जी तैयार हो गई है। इन्हें आप रोटी चावल के साथ सर्व करिए, ये बहुत टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार ये सरसों वाली बेसन की सब्जी ज़रूर बनाकर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।